जारखन नुज में आपका स्वागत है चलिए जानते हैं सुबा से लेकर साम तक की तमाम बड़ी खबरों को इसे पहले आप जारखन के किस जीले से नुज को देख रहे हैं हमें कोमेंट बक्स में जरूर बताइए साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूले आज का लाइक एम 500 है उमीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे जारखन में सेमी लोगडाउन के बिस्तार पर आज फैसला जारखन में करोना के बड़ते संक्रमन को देखते हुए राजे की हेमान सुरेन सरकार द्वार बाताग अस्थाकित हो गई बता स्थाखन की हेमान सरकार ने राज्य में करोना के बड़ते हालात को देखते हुए तिन जनवरी को हुई आपता प्रवंदन प्रादिकार की बैठक में कई तरह की पवंद्या लागु की थी 15 जनवरी 2022 थक यह पवंद्या लागु है आज इ जारखन में जारी रहेगा कोहरा 10 से 12 के बीच हो सकता है निवतमतापमायन रायस्थान से आई पच्मी भी छोब का असर सनी बार तक जारखन में रहेगा पतादे सनी बार को राजे के पुर्वी सिम्भू, पच्मी सिम्भू, सिम्डेगा, सरायकला खरसावा तथा राची, बोकारो, गुमला, हजारी बा, खोटी, रामगार में कहीं कहीं हलकी बारिस हो सकती है सेस भाग में समाने तर बादल चाये रहेंगे मौसम केंद्रे ने पुरुनमान किया है कि 16 से 20 जनुवार तक पुरे राजे में सुबा में कोहरा रहेगा बाद में आसमान साफ हो जाएगा बता दे सुक्रवार को राइधानी में दिन भर आकास में बादल चाया रहा कोरोना से ठीक होने वालों की संख्या बढ़ी जहर्खन में कोरोना का उपर उठता हुआ कर्ब अब सीधा रेखा में तबदिल हो ता दिख रहा है स्वास्थ विभाग द्वारा जारी आकड़ो के नुसार 10 जनवारी को 422 ने संक्रमित मिले वही 789 संक्रमित स्वास्थ हुए बता दे 4 दिन बाद 14 जनवारी की साम तक 377 संक्रमित स्वास्थ भी हुए है खलिहान में खेल रहे बच्चे की किटनेपिंग के बाद सो बरामद पांच गिरफतार जार्खन के गिरी डी जी लेके जमुआ थाना छेत्रा अंत्रगात चच घारा गाउन निवासी राजकुमार सरमा के दस वर्षिये पूत्र लौ उर्फ राजा सरमा की अपरादियों ने हत्या कर दिया है बतादे लव का सो मिलने के बाद इलाके में संसनी फैल गई है लव का सो जमुआ थाना छेत्रा अंत्रगात फानुडी जीत एक कुए से मिला है इस घाटना के बाद परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है बतादे इस ममले में पूलिश ने पांच अरोपयों गिरफतार कर लि सरकार के आयूस मंत्रा लाए पतांजली बिद्या पीट एवं कई अने संस्थाओं के सोजने से आयोजीत 75 क्रोर सूरे नमस्कार कारकरम में पूरे देश से बिद्या भारती के लगबक 8 लाक बच्चे सामिल होंगे बतादे क्रोना संक्रमन के कारण अधिकतर राजियों में स्कूल बंद रहने के कारण ये बच्चे अपने अपने घरों से इस कारकरम में ऑनलाइन जुडेंगे जबकि RSS के स्वेम से वक सकाओं में सूरे नमस्कार करेंगे जार्खन में नया नियम लागू अब एक साथ नहीं मिलेगा दो माह का रासन जार्खन में जन वित्रन परनाली के तहट अब लाभू को को दो माह का रासन एक साथ नहीं मिल सकेगा बतादे नई बेवास्था को लेकर खादा पूर्ती विभाग नहीं समध में निदेश चारी करते हुए का है कि इस बेवास्था के बाद लाभू को किसी भी हाल में एक माह का रासन उसी माह के अंध तक उठा लेना होगा यह बेवास्था रासन देने में हो रही फर जीवाले को रोकने के लिए की गई है ताकि रासन की चोरी रोकी जा सके बता दे इसके लागू होने से जारकंड के 57,00,000,000 परिवारों को इसका लाउब मिल सकेगा जारकंड पूलिस के पोष्टर जारी करते ही रांची से दो उग्रवादी गीरफतार जर्खन पुलिस ने कल से ही नकसल प्रभावी छेत्रों में पोस्टर वार शुरू कर दिया है बता दे रांची सहर में पीलेफाई उग्रवादियों की गतिवी दिया लगातार बढ़ रही है रांची सहर के बीचो बीच कोतावली इलाके में पेलेफाई से जुड़े उग्रवादी बाइक सर्विस कराने पहुंचे थे इसकी भानक मिलते ही कोतवाली थाने के पुलिस ने दोनों को धर्दबोचा है बता दे दोनों से पुलिस पोस्टाश कर रही है धनबाद बजार समीती से अवयद सराब वनकली घी कारोबार का खुलासा है इस वक्त की बड़ी खवर धनबाद से आ रही है बता दे जहां जन बित्रन परनाली के रासन के चावर की काला बजारी को लेकर हुई छापे मारी में सराब के अवैद कारोबार का खुलासा हुआ है सराब का यह बड़ा स्टोक धनबाद बजार समिती परिसर्थ से बरामत किया गया बता देख करवाई जहरिया पुलिस ने किया है गोदाम से नकली घी भी बरामत किया गया है मामले में पुलिस किसी को गिरफतार नहीं कर पाई है जनकारी के मुताबिक जहरिया थान है कि पुलिस जन विदरन पनाली के तहट लोगों को दिये जाने वाले चावल की कला बजारी को लेका छपे मारी करने धनबाद बजार समिती गई थी जारखन में 20 जनवाई तक पूरे राजे में सुबह में कोहरा जारखन में सनिवार को कई जिले में हलकी बारिस्त की असंका है बता दे सेस भाग में समानेत बादल चाय रहेंगे मौसम केंद्र ने पूर्वानवान किया है कि 16 से 20 जनवार तक पूरे राजे में सुबा में कोरा रहेगा बाद में आस्मान साफ हो जाएगा बता दे सुक्रवार को राजधानी में दिन भराकास में बादल चाया रहा वहीं राजधानी में निमतम तापमान 12.2 डिग्री सेलसियस और अधिकतम 17.8 डिग्री सेलसियस रहा जमसेदपूर में तंत्र सिधी के लिए चड़ाई बली जमसेदपूर में तंत्र सिधी के लिए एक सक्त की बली चड़ाया देने की घटना उजागर होई है पूलिस इसी एंगल से मामले की जाच कर रही है घटना गोविंद पूर थाना इलाके के खैरबनी की है बता दे जीले के गोविंद पूर के खैरबनी में एक लगभग 60 बरसी ब्यक्ति का सौव मिला है जिसकी तंत्र बिद्या में हत्या किये जाने की असंका ब्यक्त की जा रही है उसके सीर पर किसी पत्थर से वार कर मारा गया है अब तक उस ब्यक्ति की पचा नहीं हो पाई है सौव के पास मिली तंत्र मत्त की समागरी भी मिली है नकली नोट का कारोबार में महिलाओ की इंडरी जमसेद पुरसहर के बजार में 100 रुपए के नकली नोट चलाया जा रहा है इसका खुलासा तब हुआ जब साक्ची बजार में 3 दुकंदारों से महिलाओने समान खरी दे इन में एक दुकंदार का नाम महिश प्रसाद केसरी है जिन्होंने मचली मार्केट के निकट मकल संक्रांती के समागरी की दुकान लगाई है बता दे उन्होंने बताया कि दो महिलाए उनके पास आई और चुड़ा गुड़ वा अने समान खर दे इसके एवज में उन्होंने एक एक कर सौसो के नोट दिये इसमें जो बचे पैसे थे वा उन्होंने लटा दिया इस बीच अचानक बारिस होने लगी बारिस होने पर नोट भी भीग गए भीगने के बाद जब नोट को देखा तो उससे रंग छुट रहा था समझते देर नही नोट देखर चले गए पिछड़ा वर्ग संहर समोर्चा ने 21 जनवरी को होने वाली धरना अस्थागित की पिछड़ा वर्ग संहर समोर्चा जारखंड की एक बैठक लालपूरी स्थीत अमरावत्ती अपार्टमेंट में सुक्रवार को हुई बैठक के अध्यक्षता पिछ वाली धरना को अस्थागित कर दिया जाए लालचंद महतों ने कहा कि सरकार के द्वारा जारी कोविट गाइडलाइन को देखते वे धरना को अस्थागित किया गया है धरना की अगली सुचना गाइडलाइन के अनुसार दी जाएगी मकर संक्रांती पर रांची में 14 लाख लेटर दूद की हुई खपत जार्खन में 23,110,133 पर परिवारों को मन रहेगा के तषथ एक दिन का भी काम नहीं मिल सका है बतादे राजे के कूल 45,89,279 जोबकारधारी परिवारों में से 22,50,166 परिवार ही ऐसे हैं जिने एक दिन या फिर उससे अधिक दिन का काम मिला है बतादे इसमें 54,41 परिवार ही 100 दिनों का काम कर चुके हैं एक तरह जहां राजे सरकार ज्यादा से ज्यादा लोगों को काम देने का निर्देश दे रही है वहीं केंद्र सरकार ने भी असपष्ट कर दिया है कि मन्रेगा के तवत 50 फिश्दी परिवारों को 100 दिन का काम नहीं मिलने पर रासी नहीं दी जाएगी जारखन में करोना के 3749 नए मरीज मिले तीन की मोथ 1 टिप के 37,000 के पार जारखन में कुरोना के 379 नए मरीज मिले हैं जो राची से 1355, पूर्वी सिम्भूम 472, बोकारो 113, 1306, धनबाद 134, रामगोय 54, पच्छमी सिम्भूम 74, कोडार्मा 164, पलामो 142, देवगर 125, गुमला 41, गिरीडी 10, खोटी से 8, लातेहर 25, सिम्डेगा 141, सराय के लाखर 10, गडवा 43, लोहदागा 22, 148, गोड़ा 97, जामतरा 11, दुमका 193, साहिवगं 66, पाकुर से 27 मरीज मिले हैं बता देत 3 मरीज की मौत हुई हैं वहीं एक्टिव केस 33R के पार हैं धन्यवाद यदि आप चैनल पनाया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बल के लेकर दबाएए साथ-साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के बाद से फेस्बुक, टूट, इंस्टाइगराम पर सेर करना ना भूले, साथ-साथ आप हमें कोमेंट बक्स में अपना फीड़बेक आवसे दे, थाइंक यू